नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। तो दोस्तों, इसमें हम देखने वाले हैं तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को और तीस में से सबसे ज़्यादा प्रश्न दोस्तों जो आपको देखने को मिलने वाले हैं वो रहेंगे दोस्तों उत्तराखंड के। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हिंदी और जीके के भी पंद्रह प्रश्न आपको इसमें देखने को मिलने वाले हैं। ये सीरीज हमारी हर रोज़ आती है। अगर आपने दोस्तों इसके अलावा और पार्टों को नहीं देखा है तो उन्हें भी प्लेलिस्ट में आकर जरूर से देख लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसके अलावा दोस्तों जो हमारी दिन में दो बजे सीरीज आती है उसमें दोस्तों भी उसमें भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न रहते हैं। अगर आपने वो भी नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में आकर उसे भी ज़रूर से देख लीजिएगा। और आज जो आपका प्रश्न है दोस्तों, आज आपको बताने हैं जो आंध्र प्रदेश की जो तो तीनों राजधानियाँ हैं उसके बारे में आपको बताना है। जैसे उसकी विधायी राजधानी कौन सी है, इसके अलावा न्यायिक राजधानी उसकी कौन सी है, कार्यकारी राजधानी कौन सी है। तो तीन राजधानी है उसकी, जैसे कुरनूल है ये कौन सी है, अमरावती ये कौन सी है, विशाखापट्टनम ये कौन सी राजधानी है आंध्र प्रदेश की, ये आज आपको बताना है। क्योंकि प्रश्न बन सकता है कि आंध्र प्रदेश की जो न्यायिक राजधानी है वो कहाँ करके या कैसे भी करके प्रश्न संभावना है। बाकी आपको ये पता होना चाहिए, जैसे हमारे राज्य की भी दो राजधानियाँ, हिमाचल की भी दो, बाकी बहुत से ऐसे, बाकी आंध्र प्रदेश तीन। तो ये आपको बताना है कि दो सॉरी तीन राजधानी उसकी कौन कौन सी हैं करके ये आज आपको बताना है। अब बात कर लेते हैं जो कल का प्रश्न था उसकी। तो दोस्तों इससे पहले का जो प्रश्न था वो था राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन कब किया गया, तो इकतीस मार्च उन्नीस सौ बयानबे, प्रथम अध्यक्ष जयंती पटनायक, वर्तमान अध्यक्ष रेखा शर्मा। इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बयानबे, प्रथम अध्यक्ष जयंती पटनायक, वर्तमान रेखा शर्मा। तो एग्जाम में बन सकता है इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बयानबे, प्रथम जयंती पटनायक और वर्तमान में रेखा शर्मा। तो दोस्तों महत्वपूर्ण है और एग्जाम में प्रश्न बन सकता है। तो शुरुआत होगी दोस्तों हर रोज की तरह ही हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नों से। और हिंदी का यहाँ पर पहला जो प्रश्न है ये है दोस्तों, जयशंकर प्रसाद की कृतियाँ किस विकल्प में है। अब आपको यहाँ पर दोस्तों इस सभी के सभी दोस्तों जितने भी रचनाएं यहाँ पर सिलेबस में है तो बहुत ज़्यादा रिवीजन के लिए काफ़ी अच्छा है। जिन्होंने पढ़ा है, जिन्होंने नहीं पढ़ा है, उनको भी बहुत कुछ इसमें सीखने को मिलने वाला है। तो प्रसाद की रचनाएं हैं, तो पहला देख लेते हैं ऑप्शन पल्लव, कुंजन, युगवाणी, ग्राम्य। अब इतनी सारी रचनाएं दे दी, बाकी युगवाणी, पल्लव दोस्तों ये हो जाएगा हमारा सुमिता नंदन पंत का। तो सुमिता नंदन पंत जी का है तो ये ऑप्शन तो होगा नहीं। अगला यहाँ पर परिमल, गीतिका, प्रबंध काव्य, तुलसीदास। अब इतनी है सिर्फ दोस्तों तुलसीदास किसकी रचना है ये भी कई बार एग्जाम में आया हुआ है। बाकी यहाँ पर तो आपको बहुत कुछ जानने को मिल रहा है। तो तुलसीदास दोस्तों ये सभी हो जाएंगे निराला की, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की सारी रचनाएं तो आपको सारी याद रखनी है। गीतिका किसकी रचना है, एक नंबर के लिए बन सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों जो प्रसाद की रचनाएं हैं ये हो जाएगा यहाँ पर झरना, लहर, आंसू, धूरुसामिनी, स्कंदगुप्त। तो दोस्तों ये इनके नाटक हैं।
कामायनी महाकाव्य है, पंद्रह सर्ग हैं, तो ये हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। सिर्फ ये आ सकता है कि स्कंदगुप्त किसका नाटक है, तो रुसामिनी किसका है, सिर्फ एक ही भी बन सकता है। तो यहाँ पर तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिला है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बाकी पथ के साथ ही कई बार एग्जाम बना है, नीरजा आपको याद रखना है, शांति गीत, स्मृति की रेखाएं आपको बिल्कुल याद रखनी है पथ के साथ ही। दोस्तों ये हो जाएगा हमारा महादेवी वर्मा का, महादेवी वर्मा का। तो इतनी रचनाएं दोस्तों आपने जान ली, यहाँ पर लगभग सोलह रचनाएं आपने यहाँ पर जान ली एक ही प्रश्न के साथ। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला यहाँ पर क्रिया का आधार सूचित करने वाला कारक है, संबंध, संप्रदान, अपादान या फिर अधिकरण। तो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर अधिकरण कारक, ऑप्शन नंबर डी। अधिकरण क्रिया के स्थान पर एवं काल का बोध जैसे इसमें होता है, तो जैसे अधिकरण में मैं पर इसका जो चिन्ह है, तो हो जाएगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर डी, अधिकरण कारक। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये लोकोक्ति है यहाँ पर, खुदा गंजे को नाखून न दे, खुदा गंजे को नाखून न दे लोकोक्ति का अभिप्राय है। छोटे आदमी का प्रेम अस्थिर होता है, लज्जित होकर दूसरे पर क्रोध ना निकालें, एक दोष पहले से था दूसरा और आ गया, या फिर अत्याचारी को और शक्ति नहीं मिलनी चाहिए। तो यही होगा दोस्तों इसका सही उत्तर कि अत्याचारी को और शक्ति नहीं मिलनी चाहिए, खुदा गंजे को नाखून न दे। तो यही हो जाएगा, बिल्कुल कुछ नया तरीके का था। अगला यहाँ पर ढीठ शब्द का तत्सम है, दृष्ट, दृश्य, पुष्ट या फिर धृष्ट। तो हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर डी दृष्ट, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर, देवनागरी लिपि में किए गए सुधार से संबंधित बाल गंगाधर तिलक द्वारा सुझाए गए फॉन्ट का नाम क्या है? Tilak font, Devanagari font, font या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये हो जाएगा दोस्तों तिलक फॉन्ट। तो तिलक का नाम आ गया तो बाल गंगाधर तिलक, तो तिलक फॉन्ट ये, तो ये जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला यहाँ पर निम्नांकित में से कौन सा शब्द मछली का पर्याय है? अक्षी आंख का होगा, तो ही नहीं चपला ये बिजली, तो ही नहीं जल का, ये तो होगा नहीं। ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर झस, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका सही उत्तर, ये बिल्कुल सही है। तो ये मछली का याद रखेगा, कई बार एग्जाम में बनता है। अगला यहाँ पर जो शब्द कौन सा सर्वनाम है? निश्चयवाचक तो हो नहीं सकता, निज भी नहीं है, अपने लिए जो प्रयुक्त होता है निज में, पुरुषवाचक भी नहीं हो जाएगा दोस्तों। जो सो, जो सो ये सब दोस्तों होते हैं हमारे संबंधवाचक में, ऑप्शन नंबर सी। अगला यहाँ पर तुम दिन भर घूमते रहते हो, घूमते रहते हो कहाँ? तो तुम दिन भर घूमते रहते हो, भर में कौन सा अव्यय, संबंध बोधक, संयोजक, विस्मय आदि निपात। तो दोस्तों ये हो जाएगा तक, भर, जो भी आए इस तरह के जो निपात होते हैं हमारे, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है, हो जाएगा निपात। अगला प्रश्न है यहाँ पर पंचायती राज विषय निम्नलिखित में से किस सूची में, राज्य सूची, अवशिष्ट सूची, संघीय सूची या समवर्ती सूची। तो पंचायती राज दोस्तों ये राज्य सूची का विषय है। इसके अलावा जैसे पुलिस है राज्य सूची का विषय है, कृषि है राज्य सूची का विषय है, तो हो जाएगा दोस्तों हमारा राज्य सूची का विषय है। अगला यहाँ पर भारत में दलविहीन प्रजातंत्र किसने प्रस्तावित किया?
भारत में दल विहीन प्रजातंत्र किसने प्रस्तावित किया? जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया, एस ए डांगे या फिर महात्मा गांधी। अब दोस्तों यहाँ पर महात्मा गांधी भी है, जयप्रकाश नारायण भी है। दोस्तों ये दोनों ने किया था। बाकी एक ऑप-, एक साथ दोस्तों दो ऑप्शन मिलते हैं तो फिर या फिर आयोग को कुछ करना पड़ेगा, डिलीट करना पड़ेगा कुछ। बाकी इस प्रश्न के साथ भी ऐसा ही हुआ था, क्योंकि जयप्रकाश नारायण भी है, महात्मा गांधी भी है। किसी ऑप्शन में गांधी जी ऑप्शन में नहीं रहते, सिर्फ जयप्रकाश नारायण ऑप्शन में रहता है, तो वहाँ पर आप आसानी से टिक कर सकते हैं। पर यहाँ पर गांधी जी भी है तो गांधी जी भी आपको करना है। तो ये दोनों है दोस्तों उस एग्जाम में। बाकी फिर पेपर में इस तरह से स्टार लग गया नहीं, मतलब कि जब बुक में था इस तरह से स्टार करके दिया हुआ था, क्योंकि ये दोनों उत्तर माने गए थे, तो इसलिए आप दोनों को याद रखिए। बाकी ऑप्शन के हिसाब से आपको करना होगा, फिर बाकी आंसर की मैं देखना होगा कि आयोग क्या करता है अगर दोनों ऑप्शन रहते हैं तो। तो अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर संस्थान को यहाँ पर सुमेलित करना है, तो कोई ना कोई दोस्तों आपको इनमें से ज़रूर आते होंगे। कोऑपरेटिव ड्रग फैक्ट्री, तो दोस्तों ये तो हो जाएगा हमारा रानीखेत, सही है। Indian medicine drug pharmaceutical limited दोस्तों ये मोहान अल्मोड़ा में है। इंडियन ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल तो दोस्तों ये ऋषिकेश सही है। रसायन एवं वनस्पति विभाग ये श्रीनगर पौड़ी सही है। तो बाकी किसी ऑप्शन में आपको मिल जाएगा, तो आप यहाँ से इसे बिल्कुल ज़रूर याद रख लीजिएगा। इंडियन ड्रग्स एंड फार्मास्यूटिकल दोस्तों ऋषिकेश सही है। कोऑपरेटिव ड्रग फैक्ट्री रानीखेत सही है। और रसायन एवं वनस्पति विभाग ये श्रीनगर पौड़ी में, तो ये तो बिल्कुल अलग ही होगा। तो बाकी आप सिर्फ दोस्तों, क्योंकि ये तीनों तो अलग है, बाकी सिर्फ एक ऑप्शन से भी आप पहचान सकते हैं, रसायन एवं वनस्पति विभाग श्रीनगर पौड़ी, तो सी यहाँ पर जा रहा है, तो एक ही ऑप्शन में ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो बाकी इनको देख लीजिएगा, ये महत्वपूर्ण है, बाकी बुक में भी आपको आसानी से मिल जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, जड़ी बूटियों के शोध, प्रसंस्करण, कृषिकरण हेतु स्वतंत्र इकाई के रूप में सगंध पादप केंद्र की स्थापना कहाँ की गई है? गोपेश्वर चमोली, कटारमल कोसी, रानीखेत अल्मोड़ा, सेलाकुई देहरादून। अब दोस्तों आप सिर्फ इतना याद रखिए कि सगंध पादप केंद्र की स्थापना कहाँ की गई, आपको सिर्फ इतना याद रखना है, तो ये हो जाएगा सेलाकुई देहरादून में। बाकी ये जड़ी बूटी इतना लंबा चौड़ा नहीं, सिर्फ इतना याद रखिए जो महत्वपूर्ण है वही, सेलाकुई देहरादून। अगला है यहाँ पर राष्ट्रीय उद्यान हुआ उनके क्षेत्रफल में सुमेलित नहीं है। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान 520 वर्ग किलोमीटर, नंदा देवी 624 वर्ग किलोमीटर बिल्कुल सही है। गोविंद राष्ट्रीय उद्यान चार सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर ये भी सही है, उत्तरकाशी में है, 1980 में बना था। फूलों की घाटी तिरासी, नहीं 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 ये नहीं होगा, फूलों की घाटी दोस्तों होगा सतासी। सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है दोस्तों, इन्हीं में से ऑप्शन है, वो आपको चैट बॉक्स में बताना सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है। बाकी छह राष्ट्रीय उद्यान है, चार तो यहीं पर है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। गंगोत्री नहीं है, एक राजा जी नहीं है, तो इस यहाँ पर होगा दोस्तों सतासी, तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर।
अगला है यहाँ पर जनगणना वर्ष 2011 के अनुसार हरिद्वार जिले का जनसंख्या घनत्व है। तो हरिद्वार जिले का हो जाएगा दोस्तों 801 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो सबसे ज़्यादा दोस्तों किसका है? हरिद्वार का है। हरिद्वार के बाद कौन सा आएगा? देहरादून नहीं आएगा, पहले आएगा उधम सिंह नगर। उधम सिंह नगर का छः सौ उनपचास है। इसके बाद हरिद्वार आठ सौ एक, छः सौ उनपचास दोस्तों उधम सिंह नगर का, फिर पाँच सौ उनपचास आता है देहरादून का, और उसके बाद दो सौ पच्चीस ये नैनीताल का। तो ये चार आपको क्रम से याद रखने हैं, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न यहाँ पर पौड़ी गढ़वाल जनपद में कौन सा खनिज मुख्यतः नहीं पाया जाता है? सोना देखने को मिलेगा, लोहा, ये भी, जिप्सम ये भी। तो टिन नहीं होगा, टिन बड़ी लिखा है, ये होगा टिन। तो ये जगह हमारा टिन, क्योंकि टिन के लिए चमोली। अगला प्रश्न यहाँ पर कोटेश्वर महादेव किस मंदिर के किनारे स्थित है? अलकनंदा, मंदाकिनी, भागीरथी या गंगा? तो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर अलकनंदा, रुद्रप्रयाग में है कोटेश्वर महादेव जो ये मंदिर है। तो ये जाएगा दोस्तों रुद्रप्रयाग में है, अलकनंदा की तरफ से है। कोट महादेव पौड़ी में है। कोटेश्वर जल विद्युत परियोजना दोस्तों भागीरथी पर है, टिहरी में। तो ये जगह यहाँ पर अलकनंदा। अगला यहाँ पर शीतकाल में श्री बद्रीनाथ की मूर्ति सांकेतिक रूप से किस स्थान पर स्थानांतरित होती है? वैष्णव मंदिर जोशीमठ, नरसिंह मंदिर जोशीमठ या आदि बद्री नई टिहरी? आदि मंदिर, आदि बद्री तो चमोली में। ये हो जाएगा दोस्तों नरसिंह मंदिर जोशीमठ में, ऑप्शन नंबर सी। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में पूछा गया था, फिर से बन सकता है एग्जाम में। बद्रीनाथ मंदिर की ऊंचाई की बात करें तो इकतीस तैंतीस मीटर है। भूमिदान पदमदेव नामक व्यक्ति ने दी थी, शंकुधारी शैली में है। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला यहाँ पर गढ़वाली भाषा की उत्पत्ति मानी जाती है संस्कृत अपभ्रंश से, हिंदी अपभ्रंश से या फिर शौरसेनी अपभ्रंश से। तो गढ़वाली या कुमाऊनी दोस्तों ये हो जाएगा शौरसेनी अपभ्रंश से। अगर खस भी रहे तो खस तो है नहीं यहाँ पर ऑप्शन में, ये हो जाएगा यहाँ पर शौरसेनी अपभ्रंश से। अगला यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र नहीं है? दमामा है, बिल्कुल है, हुड़की ये भी है, मसकबीन सभी ने देखा होगा। तो तगड़ी दोस्तों एक आभूषण होता है और ये पहना जाता है कहाँ पर? कमर में, और इसे करधनी भी कहते हैं, ये भी इसका नाम है। और ये हो जाएगा यहाँ पर तगड़ी, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न यहाँ पर प्रतिवर्ष गंगा डस्यु महोत्सव का आयोजन किस माह में किया जाता है? तो पहले बात कहाँ लगता है? तो पौड़ी में। तो अगस्त में, जनवरी, जुलाई या नवंबर? तो हो जाएगा दोस्तों नवंबर में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर उत्तराखंड में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों का जनसंख्या प्रतिशतता वाले जिलों में सही क्रम है। तो सबसे पहले उधम सिंह नगर आना है, सभी में है। उसके बाद देहरादून आएगा, तो ये दो ऑप्शन तो गए। देहरादून के बाद पहले पिथौरागढ़ आएगा, ना कि चमोली। तो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। तो उधम सिंह नगर, थारू, जौनसारी, भोटिया, पिथौरागढ़, बाकी चमोली में भी रहते हैं भोटिया की उपजाति। तो हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही उत्तर है।
अगला यहाँ पर उत्तराखंड में उच्च शिक्षा निदेशालय की स्थापना कहाँ की गई है? रुड़की, रामनगर, कोटद्वार, हल्द्वानी। तो उच्च शिक्षा निदेशालय दोस्तों ये हमारा हल्द्वानी में, ऑप्शन नंबर डी। माध्यमिक शिक्षा परिषद देहरादून में है, तो ये जगह हमारा हल्द्वानी। अगला यहाँ पर डीटीपी का पूरा नाम है। डीटीपी का पूरा नाम दोस्तों फुल फॉर्म पूछी गई है, ये हो जाएगा डेस्कटॉप पब्लिशिंग। तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। आयोग इस तरह के प्रश्न जरूर पूछता है। तो अगला प्रश्न यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन धातु खनिज नहीं है? लिमोनाइट, जिप्सम, बॉक्साइट या हेमेटाइट। तो लिमोनाइट तो है, बॉक्साइट भी है, हेमेटाइट भी है, तो ये होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा पश्चिम एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत देश है? कुवैत, सऊदी अरब, इजराइल या फिर कतर। तो ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी, कतर। अगला है यहाँ पर पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? अल्मीडा, वास्को डी गामा तो खैर वैसे आया था, या अल्फांसो डी अल्बुकर्क। तो ये हो जाएगा दोस्तों फ्रांसिस्को डी अल्मीडा। तो ये होगा पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम गवर्नर भारत में। अगला प्रश्न है यहाँ पर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, किस राज्यादेश में अशोक के व्यक्तिगत नाम अशोक का उल्लेख मिलता है? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। कालसी ये तो अपने ही है, आपको पता है। विशिष्ट कलिंग राज्यादेश, रुम्मिनदेई या फिर मास्की अभिलेख। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर मास्की अभिलेख, ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर से कर दीजिए। अगर आपने इसके अलावा और पार्टों को नहीं देखा है तो उन्हें भी प्ले लिस्ट में आकर जरूर से देख लीजिएगा। तो बाकी जो दिन में वाली सीरीज आती है तो उन्हें भी जरूर से देखिएगा। तो अगला प्रश्न है यहाँ पर भारत सरकार के बजट के कुल घाटे में किस घाटे का सबसे अधिक योगदान है? प्राथमिक घाटा, राजस्व घाटा, राजकोषीय घाटा या आय व्यय घाटा। तो ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर बी, राजकोषीय घाटा। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे तीस महत्वपूर्ण प्रश्न। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो thank you friend, thank you so much.